नमस्कार, Qvive नेटवर्क में आपका स्वागत है। हम पत्रकारिता में निष्पक्षता, ईमानदारी और पारदर्शिता के पक्षधर हैं और इन मूल्यों पर प्रतिबद्ध हैं। आपके लिए हम लेकर आए हैं आज की कवर स्टोरी, पाकिस्तानी सेना करेगी खेती। पाकिस्तान इन दिनों हर तरफ से संकट से घिरा हुआ है। जहां एक और आर्थिक हालात तेजी से बिगड़ते ही जा रहे हैं, तो वहीं पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को लेकर भी दुनिया भर में उसे फजीहत का सामना करना पड़ रहा है। हालात इस हद तक खराब हैं कि आम जनता के भूखे मरने की नौबत आ रही है। ऐसे में अब पाकिस्तान की सरकार ने एक और फरमान जारी किया है। इसके मुताबिक अब पाकिस्तानी सेना खेती करेगी। पाकिस्तान में करीब सौ अरब डॉलर से ज्यादा का कारोबार करने वाली पाकिस्तानी सेना अब खेती करने जा रही है। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की केयरटेकर सरकार ने राज्य के तीन जिलों भक्कर, खुशाब और साहिवाल में पैंतालीस हजार दो सौ सड़सठ एकड़ जमीन को सेना को सौंप दिया है। पाकिस्तान की सेना इस जमीन पर कॉरपोरेट एग्रीकल्चर फार्मिंग करने जा रही है। पाकिस्तानी मीडिया की माने तो इसके लिए सेना के जमीन निदेशालय ने पंजाब प्रांत के मुख्य सचिव समेत कई पदाधिकारियों को इस संबंध में पत्र भी लिखा है। इसके लिए सेना ने कुल पैंतालीस हजार दो सौ सड़सठ एकड़ जमीन राज्य से मांगी थी। पाकिस्तानी सेना को खेती करने के लिए मंजूरी इसलिए दी गई है ताकि वो फसलों की पैदावार को बढ़ा सके। ये प्रोजेक्ट जॉइंट वेंचर में पूरा किया जाएगा। सूत्रों की माने तो सेना इसमें प्रबंधन स्तर की भूमिका अदा करेगी, जबकि भूमि का स्वामित्व प्रांतीय सरकार के पास ही बना रहेगा। सेना को कारपोरेट कृषि से मिलने वाले राजस्व का कोई भी फायदा या हिस्सा नहीं मिलेगा। इस परियोजना को कई चरणों में पूरा किया जाएगा। पाकिस्तानी न्यूज चैनल जियो टीवी ने सूत्रों के हवाले से बताया कि खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए और खेती की जमीन में पानी की उपलब्धता को सुनिश्चित करने के लिए सेना हर साल भूमिका निभाती है। नमस्कार, Qvive नेटवर्क के लिए मैं रिचा।